नमस्कार दोस्तों, मैं Avinash Kumar आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे चैनल में। और मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं एक इंफॉर्मेशन कि वर्ण मिलान आखिर है क्या। हमने पिछले वीडियो में कुंडली मिलान अर्थात अष्टकूट मिलान, गुण मिलान आदि के बारे में चर्चा की थी। आज हम उसी को एक एक कूट के बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे और देखेंगे जैसे कि आप अपनी कुंडली कुंडली मिलान करेंगे तो सबसे पहले आता है वह है वर्ण, जिसे हमारे कुंडली मिलान में एक अंक दिए गए हैं दोस्तों। अब आप यहां देख सकते हैं दोस्तों कि मैंने लिखा है वर्ग कूट। वर्ग कूट का मतलब क्या होता है, वर्ण कूट का मतलब क्या होता है, स्वभाव और व्यवहार। हम उससे स्वभाव किसी भी जातक या जातिका के स्वभाव और व्यवहार को देखते हैं। उसे हम लोग राशियों के अनुसार बांटा गया। हमारे शास्त्रों में, हमारे पुराणों में, हमारे गीता में बताया गया है कि चार तरह के वर्ण होते हैं, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र और ब्राह्मण। क्षत्रिय, क्षत्रिय वर्ण के जातक शक्ति, आपको फिर सत्ता, उनका जो स्वभाव होता है वो आक्रामकता का स्वभाव रहता है, उनके जो गुण होते हैं वो आक्रामक ज्यादा रहते हैं वो दोस्तों। साथ में अब देखिए वैश्य, वैश्य वाले जातक, जो वैश्य वर्ण वाले जातक, वो ज्यादा अपने लाभ हानि के बारे में ही सोचते हैं। वो उनका जो प्रवृत्ति होता है वो अरियल स्वभाव का प्रवृत्ति होता है दोस्तों। अब यहाँ देखिए शूद्र, शूद्र वर्ण मिलनसार होते हैं दोस्तों, ऐसे जातक मिलनसार होते हैं और लेकिन निम्न एवं तुच्छ प्रकार के उनका स्वभाव रहता है। अब ब्राह्मण वर्ण, ब्राह्मण वर्ग के बारे में कहा जाता है कि वो बहुत ज्यादा वैसे जातक भावुक होते हैं, आध्यात्मिक की ओर ज्यादा जाते हैं और सम्मान व्यक्तित्व इनमें निखर के आता है। अब हमने इसे राशियों के अनुसार बांटा है, क्या कि हम लोग जब कुंडली मिलान करते हैं तो हम लोग चंद्रमा को देखते हैं कि हमारे जन्म कुंडली में चंद्रमा किस राशि में बैठे हुए हैं, किस नक्षत्र में बैठे हुए हैं। उसी प्रकार हम लोग वर्णों का भी जो विभाजन करते हैं उसे हम लोग क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ब्राह्मण इत्यादि में हम लोग उस राशियों को वर्णों के आधार पर निर्धारित करते हैं। तो क्षत्रिय में देखिए मेष, सिंह और धनु राशि आती है। वैश्य में आपको वृष, कन्या और मकर राशि आती है। शूद्र में आपको मिथुन, तुला, कुंभ राशि आती है। और ब्राह्मण वर्ण में आपको कर्क, वृश्चिक और मीन राशि आती है दोस्तों। सबसे पहले मान लीजिए वर्ण का जो हम लोग अंक निर्धारित करते हैं, जैसे एक अंक दिया गया हमारे कुंडली मिलान में, वो किस प्रकार होता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं मैंने लिखा है वर्ग का जो वर्ण कन्या के वर्ण से उत्तम हो तो गुण मिलान में एक अंक प्राप्त होता है दोस्तों। इसे अति उत्तम मिलान भी मानते हैं हम लोग। उसी प्रकार यदि वर एवं कन्या का वर्ण एक ही होने पर भी उसे पूरे एक अंक दिए जाते हैं, इसे भी उत्तम मिलान माना जाता है। परंतु कन्या का वर्ण यदि वर के वर्ण से उत्तम होता है तो जीरो अंक अर्थात शून्य अंक दिया जाता, क्योंकि वर्ण मिलान स्वभाव एवं व्यवहार को दर्शाता है। अब चलिए हम लोग बात करते हैं किस प्रकार हम लोग ये आवंटित करें अंकों का जो निर्धारण करें कि हमें कब उन्हें पूरे पूरे अंक दिए जाएं या कब उन्हें शून्य दिया जाए। यदि वर का वर्ण ब्राह्मण होता है और यदि कन्या का वर्ण ब्राह्मण होता है तो ये अति उत्तम मिलान कहलाता है, इसे हम लोग एक अंक देते हैं। उसी प्रकार यदि वर का वर्ण आपको ब्राह्मण है, कन्या का यदि क्षत्रिय है तो ये उत्तम कहलाता है। फिर उसी प्रकार यदि वर का वर्ण ब्राह्मण है और कन्या का वर्ण वैश्य है तो ये भी उत्तम कहलाता है। इसी प्रकार यदि वर का वर्ण ब्राह्मण है और कन्या का वर्ण शूद्र है तो ये भी उत्तम कहलाता है। इसमें हम लोग एक अंक उन्हें प्राप्त होता है। अब दूसरी देखिए, यदि वर का वर्ण क्षत्रिय हुआ और कन्या का वर्ण यदि ब्राह्मण हुआ तो ये अच्छा नहीं है। इससे क्या होगी, जो कन्या होगी वो अहंकारी रहेगी, डोमिनेटिंग नेचर की वैसी कन्या रहेगी, इसलिए हम लोग उसे अच्छा नहीं मानते हैं, तो यहाँ हम लोग उसे शून्य अंक देते हैं। उसी प्रकार यदि वर क्षत्रिय हो गए, कन्या क्षत्रिय, अति उत्तम, दोनों का वर्ण एक है। उसी प्रकार यदि वर यदि क्षत्रिय है, कन्या यदि वैश्य है, ये भी उत्तम है, ये भी आपको अच्छे हैं, पूरे पूरे वर्ण उनके मिल रहे हैं। यदि वर का वर्ण क्षत्रिय है और कन्या का वर्ण शूद्र है, ये भी उत्तम है। तो इस कंडीशंस में दोस्तों खाली आपको यदि वर का वर्ण क्षत्रिय होते हैं, कन्या ब्राह्मण होती है, तो इसे हम अच्छा नहीं मानते हैं। अब हम लोग उसी प्रकार दूसरा देखते हैं, तीसरा दोस्तों, यदि वर का वर्ण वैश्य होता है और कन्या यदि ब्राह्मण होती तो अच्छा नहीं माना जाता है हमारे गुण मिलान में, क्योंकि इसमें जो कन्या होती है अहंकारी स्वभाव की रहती है। उसी प्रकार यदि वर का वर्ण वैश्य है और कन्या क्षत्रिय है, ये भी अच्छा नहीं माना जाता है दोस्तों। क्या है कि इस कंडीशन से में जो कन्या होती है वर्चस्ववादी रहेगी आपको दोस्तों। उसी प्रकार यदि वर का वर्ण वै और कन्या वैश्य रहती है तो दोनों का सेम वर्ण होता है तो ये अति उत्तम कहलाता है। उसी प्रकार यदि वर का वर्ण वैश्य हो गया, कन्या शूद्र हो गई, ये भी उत्तम कहलाता है दोस्तों। अब हम लोग चलते हैं, यदि मान लिया वर का वर्ण शूद्र है और कन्या यदि ब्राह्मण वर्ण की है तो ये अच्छा नहीं मान कहलाता है दोस्तों। इससे क्या अहंकार का टकराव बना रहेगा जिंदगी भर, जीवन भर। यदि वर शूद्र है और कन्या क्षत्रिय है, ये भी अच्छा नहीं माना जाता है, क्या कि ऐसी कन्या वर्चस्वशाली रहती है दोस्तों। यदि वर्ण वर का वर्ण शूद्र है और कन्या यदि वैश्य है तो ये भी अच्छा नहीं माना जाता। इस कंडीशन में दोस्तों जो कन्या होती है वो स्वार्थी होती है, लोभी रहेगी दोस्तों। यदि वर का वर्ण शूद्र और कन्या का भी वर्ण शूद्र रहता है तो ये अति उत्तम कहलाता है दोस्तों। अब हमने कुछ नोट्स यहाँ लिखे हुए हैं, वो देख सकते हैं। वर का वर्ण कन्या के वर्ण से क्रमानुसार पहले आवे, अर्थात यदि हमारा वर का वर्ण आपको ब्राह्मण हो गया, कन्या यदि उसकी क्षत्रिय या आपको वैश्य या शूद्र हो, उसी वर का वर्ण यदि मान क्षत्रिय है, कन्या यदि क्षत्रिय से नीचे वैश्य शूद्र हो तो आवे तो विवाह सुहद सुखद होता है, क्योंकि कन्या हमेशा अपने वर से श्रद्धा भक्ति रखती है। इसके परिणाम स्वरूप वर भी वधू को लगातार सम्मान देने के लिए मनोवैज्ञानिक रूप से बाध्य रहता है। उसी प्रकार यदि वर का वर्ण एवं कन्या का वर्ण यदि समान रहता है तो इसमें परस्पर श्रद्धा बनी रहती है। परंतु यदि कन्या का वर्ण वर के वर्ण से क्रमानुसार पहले आए तो ऐसे वधू की अपने पति के साथ श्रद्धा भक्ति अनेका अनेक कारणों से नहीं रह पाती, इसलिए ऐसे विवाह को हम लोग दोषपूर्ण माना जाता है और हम लोग ऐसे विवाह को बोलते हैं कि आप विवाह न करें दोस्तों। तो इसी प्रकार दोस्तों आप देख सकते हैं कि हम लोग अष्टकूट मिलान में, कुंडली मिलान में, गुण मिलान में जो हम लोग आठ गुणों की जो चर्चा करते हैं, आठ गुणों को मिलाते हैं, उसका अपना अपना एक महत्व होता है दोस्तों। तो आपको आशा है कि अच्छी तरह से आपको ये चीज वर्ण मिलान आपको समझ में आया होगा। यदि किसी प्रकार की भी यदि आपको समझने में परेशानी हो रही तो आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। यदि आप अपने बच्चों का यदि कुंडली मिलान करवाना चाहते हैं मेरे द्वारा तो आप कृपया मुझसे कंसल्ट संपर्क भी कर सकते हैं। मैं आपको बहुत अच्छी तरह से उनकी कुंडली मिलान बना के दूंगा। आशा है दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। कृपया यदि अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ में लाइक और शेयर करना कदापि ना भूलें दोस्तों। जय माता दी, धन्यवाद दोस्तों।